तो आप सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। आज के इस लाइव सेशन में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आशा करता हूं कि आप सभी शानदार होंगे, बेहतरीन होंगे, जबरदस्त होंगे और अपने अपने शानदार कार्य निष्पादन कर रहे होंगे। साथ ही साथ अपने आने वाले प्रमोशन एग्जाम की तैयारी भी कर रहे होंगे और बेहतरीन तरीके से अपने लक्ष्यों को पूरा कर रहे होंगे और अपने जो लक्ष्य बनाए हैं अपने जीवन के, उसमें सफल कार्य निष्पादन करने के लिए प्रयास भी कर रहे होंगे। तो एक दो तीन लक्ष्य के लिए आप कुछ काम करते हैं और जब लक्ष्य बनाते हैं तो उसके लिए प्रयास होता है और जब प्रयास करते हैं तो प्रयास के साथ ही साथ आपको स्ट्रेटजी और ज्ञान कौशल की जरूरत होती है। और बैंकिंग इंडस्ट्री में होने की वजह से हमें देश में चल रहे बहुत सारी योजनाओं को अच्छे से समझना होता है, उनको जानकारी रखना होता है। क्यों? क्योंकि फिर आपके माध्यम से ये योजनाएं जो हैं सही जो उसके लास्ट माइल है, जो बेनिफिशरीज है, वहां तक पहुंचनी होती हैं। तो आज के सेशन में हम लोग एक विशेष योजना के बारे में चर्चा करेंगे जो 15 अगस्त 2023 को माननीय प्रधानमंत्री महोदय जी ने लाल किले की प्राचीर से एक घोषणा किए थे एक नई योजना के बारे में, जिसका नाम है प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्कीम। तो आप लोग देखे भी होंगे, जिस योजना में प्राइम मिनिस्टर का नाम जुड़ा हुआ है, पीएम जीवन ज्योति बीमा योजना, पीएम सुरक्षा बीमा योजना, तो ये सारे पीएम फसल बीमा योजना, तो जिसमें भी पीएम जुड़ा हुआ है वो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये देश की बहुत ही महत्वाकांक्षी योजनाओं में से होता है जो देश में रहने वाले नागरिकों को लाभकारी समाज कल्याणकारी योजनाओं से जुड़ा होता है। तो जैसा कि आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री जी ने 15 अगस्त 2023 को जब आज़ादी का हम लोग अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो उसी समय लाल किले की प्राचीर से एक नई योजना की घोषणा की जिसका नाम है प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा स्कीम्स। तो आइए थोड़ा मोदी साहब क्या बोलते हैं उसको सुन लेते हैं। तो वाह, कोई साथी जरा कमेंट करके बताइए मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? कोई भी चैट में जरा बता दीजिए, वह पहुंची रही होगी शानदार तरीके से, बेहतरीन तरीके से पहुंच रही होगी। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो घोषणा की, वाह मैं जी बहुत बढ़िया। तो हमें क्या करना है, एज ए पूरे दिन तो हम लोग बैंक में काम करते हैं, लेकिन रात का जो समय मिलता है उसी में हम लोग अध्ययन करते हैं, नई चीज़ सुनने की कोशिश करते हैं और सुनकर उसको सीखने की कोशिश करते हैं। तो पूरा जब आप दिन भर काम करते हैं तो शाम को जब वक्त मिलता है तो वीडियो लेसन्स के माध्यम से या रीडिंग हैबिट अगर है तो रीडिंग हैबिट के माध्यम से आप इनको पढ़ते रहिए डेली, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। जिस तरह हम लोग खाना डेली खाते हैं, सारी चीज़ें डेली करते हैं, ठीक उसी तरह से आपको अध्ययन भी डेली करना होगा, एक आदत से बनानी होगी। इसको बोलते हैं सबकॉन्शियस माइंड पावर। अगर कोई काम को आप डेली करते हैं फिर उसके लिए आपको प्रयास करने की जरूरत नहीं, वो काम अपने आप हो जाएगा, है ना? बराबर है ना? आप सभी साथी मानते हैं इस बात को? जो काम अगर आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को डेली कराने की आदत कर दिए कि वो काम डेली होना ही होना है, तो आप देखे होंगे कि वो काम को आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करने की जरूरत नहीं। ठीक उसी तरह आप डेली जो भी आदत डालेंगे वही आपका जो है सबकॉन्शियस माइंड को चला जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
आने वाले दिनों में आने वाली विश्वकर्मा जयंती पर एक कार्यक्रम हम लागू करेंगे। इस विश्वकर्मा जयंती पर हम करीब तेरह पंद्रह हजार करोड़ रुपया से जो परंपरागत कौशल्य से रहने वाले लोग, जो औजार से और अपने हाथ से काम करने वाला वर्ग है, ज्यादातर ओबीसी समुदाय से, हमारे सुथार हो, हमारे सोनार हो, हमारे राजमिस्त्री हो, हमारे कपड़े धोने वाले काम करने वाले लोग हो, हमारे बाल काटने वाले भाई बहन परिवार हो, ऐसे लोगों को एक नई ताकत देने के लिए हम आने वाले महीने में विश्वकर्मा जयंती पर विश्वकर्मा योजना लॉन्च करेंगे और करीब तेरह पंद्रह हजार करोड़ से उसका प्रारंभ करेंगे।
तो आपने सुना मोदी साहब को, जिन्होंने 15 अगस्त को ये अनाउंसमेंट किया और एक नई योजना को लॉन्च किया, प्राइम मिनिस्टर Vishwakarma Yojna, और इसके तहत उन्होंने तेरह हजार करोड़ का एक आउटले रखा है और ये पाँच वर्ष के लिए ये योजना है। लगभग तीस लाख परिवार, तीस लाख लोगों को इसका जो है बेनिफिट देने के लिए उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया है, योजना बनाई है। तो इस योजना के मुख्य जो बिंदुओं पर चर्चा करेंगे कि जैसा कि जो भी अभी आप देखे होंगे भारत में जो विकासशील से लेके विकसित दिशा में पहुंचाने के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं, जिसमें आप आज़ादी से स्टार्ट करिए, आज़ादी से लेकर आपने बहुत सारी क्रांतियां करी, आज़ादी से आर्थिक आज़ादी की ओर, जिसमें कि आप एक बैंक के खाता खोलने से लेके आप सोशल सिक्योरिटी क्रांति और फिर उसके बाद अभी डिजिटल क्रांति। तो इसमें एक स्किल क्रांति लाई गई है कि जो भी भारत में स्किल हैं उनमें गुरु शिष्य परंपरा को बढ़ावा दिया जाए, साथ ही साथ उनमें जो लोकल स्किल्स हैं उनको डेवलप करने के लिए उनको वित्त पोषण प्रदान किया जाए, उसके लिए एक खास स्कीम जो है यहाँ पर लाई गई है। तो इस योजना के बारे में आप लोगों ने जो है ध्यानपूर्वक इसको समझना है और इसको सीखना है, क्योंकि आने वाले समय में ये पाँच साल तक ये योजना जो है आपके काम आएगा। एक दो तरीके से, एक तो प्रमोशन एग्जाम के दृष्टिकोण से, दूसरा तरीका जो है आपको अभी हितग्राही ढूंढना है। तो छोटे कामगारों को आर्थिक मदद देने के लिए, ताकि वो अपने स्किल को व्यवसाय में और उसको व्यापार में बदल कर, उसको बढ़ाकर आर्थिक सुधार मिले उनको, उनका जो है आजीविका का जो आय है वो बढ़े। और ये योजना जो है प्रधानमंत्री मोदी साहब ने रूरल इकोनॉमी के लिए वरदान साबित हो, उसी उद्देश्य से इस योजना की शुरुआत कर दी है। केंद्र सरकार ने छोटे जो कामगार हैं, जिनके पास कौशल हैं, ऐसे लोगों को आर्थिक रूप से मदद करने के लिए ये विशेष महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को मंजूरी दी। इस योजना के तहत जितने भी कामगार हैं, जैसे कि आपने वीडियो में भी देखा होगा, उनको नई स्किल सीखने के लिए, नए टूल्स खरीदने के लिए, बिजनेस को बढ़ाने के लिए क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा। तो तीन चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। देखिए, नई स्किल सीखने के लिए आप देखे होंगे गांव में या रूरल जगह में एक कामगार होता है, उसको वो सारी स्किल्स आती है, लेकिन उसके जाने के बाद क्या होगा, तो और बाकी लोगों को भी स्किल जो है मिले, उसके लिए स्किल सीखना है, नए स्किल, साथ ही साथ जो है बिजनेस को बढ़ाने के लिए और नए टूल्स खरीदने के लिए ये योजना लॉन्च किया है। तो इस योजना का जो शुभारंभ है वो स्पेशल लॉन्च किया जाएगा विश्वकर्मा जयंती के दिन 17 सितंबर, लेकिन उसके बारे में अनाउंसमेंट जो है अभी लाल किले की प्राचीर से किया गया है, तो इसीलिए हम लोग इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो इस क्रेडिट सपोर्ट में इसको दो चरण में दिया जाएगा। पहली चरण में एक लाख रुपए और दूसरे चरण में दो लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। इसकी महत्वपूर्ण बात यह है कि ये पाँच प्रतिशत ब्याज दर से इसको लोन मिलेगा और ये रूरल जगह में जो भी Skill India को बढ़ावा मिलेगा, साथ ही साथ छोटे व्यवसाय और श्रमिकों को उनको आर्थिक स्थिति सुधारने में, उनको वो औजार खरीदने में, वो टूल्स खरीदने में मदद मिलेगी और वो अपने व्यापार को बढ़ा सकते हैं। तो आइए थोड़ा कड़ी दर कड़ी इस योजना के बारे में हम लोग जानते हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है जो लेट साथी जुड़े हैं उनका। और यहाँ पर एक इंट्रोडक्शन के तौर पर अगर इस योजना के बारे में जानें तो कैबिनेट ऑफ जो कमेटी है, the cabinet committee on economics affairs chaired by the prime minister Shri Narendra Modi Approved a new central sector schemes Prime Minister Vishwakarma with a financial outlay of 13,000 crore rupees for a period of five years. तो फाइनेंशियल ईयर 2023-24 से लेके फाइनेंशियल ईयर 27-28 के लिए एक तेरह हजार करोड़ का आउटले बनाया गया है, एक बजट में प्रावधान दिया गया, आउटले किया गया है और इस आउटले में जो है बेनिफिट दिया जाएगा लगभग तीस लाख कामगारों को। और ये जो स्कीम्स है इसकी जो असली ताकत है और इसको जो नर्चर किया गया किया जाएगा इस योजना के तहत, वो एक गुरु शिष्य परंपरा या family based practices of traditional skill. गुरु शिष्य परंपरा इसलिए कहा गया है कि अगर मान लीजिए किसी को एक स्किल आता है, एक अच्छा काम करने के लिए आता है काम, तो वो जब तक जिंदा है वो तो करेगा, ठीक है, लेकिन उसके जाने के बाद उसका सक्सेशन कौन है, कौन उसको करेगा। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया है, गुरु शिष्य परंपरा को बढ़ावा देने के लिए और एक सक्सेशन को जो है तैयार करने के लिए और फैमिली बेस्ड जो प्रैक्टिसेस हैं वो उसके लिए ट्रेडिशनल स्किल जो कामगार हैं, काश्तकार हैं, उनको तैयार करने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए, उनको टूल्स प्रोवाइड करने के लिए ये योजना का उद्देश्य रखा गया है। और इस योजना में एक खास बात यह है कि ये योजना में जो उनको प्रोवाइड किया जाएगा कामगारों को, उसमें training भी दी जाएगी और नया टूल्स खरीदने के लिए भी क्रेडिट support दिया जाएगा। जैसे आप देखे होंगे रूरल जगह में एसएचजी बहुत ज़्यादा फेमस है, एसएचजी। तो क्यों? क्योंकि उसमें एसएचजी बनाने से लेके क्रेडिट लिंकेज तक हमेशा जो है उनको इस support दिया जाता है। ठीक उसी तरह इस योजना में भी स्किल सिखाएंगे, टूल्स खरीदेंगे, क्रेडिट support देंगे, मतलब क्रेडिट लिंकेज की बात हो रही है। फिर इस योजना में जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मदद करेंगे, लेकिन खर्चा जो है केंद्र सरकार उठाएगा क्योंकि आउटले उन्होंने रखा है तेरह हजार करोड़ का। और इस योजना को पाने के लिए गांव में कॉमन सर्विस सेंटर बनाए जाएंगे जहां पर पंजीकरण होगा और तीन स्तरों के बाद इनका चयन किया जाएगा और लगभग तीस लाख परिवारों को इसमें वित्तीय सहायता मिलेगी। अब परिवारों की बात यह है कि एक परिवार से एक ही व्यक्ति को वित्तीय सहायता दी जाएगी। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि Skill India को बढ़ावा देने के लिए ये योजना जो है लॉन्च की गई है। The scheme will further provide skill upgradation, tool kit incentive, incentive for digital transaction and marketing support. तो एक होगा Skill India, एक होगा डिजिटल इंडिया। स्किल को बढ़ावा देना है, साथ ही साथ उस स्किल को व्यापार में बदलना है और जो गांव में छोटी जगह में काम करते हैं उनको जो है क्रेडिट support दिया जाएगा, डिजिटल ट्रांजैक्शन के लिए प्रेरित किया जाएगा, उनकी आय बढ़ाई जाएगी इस योजना के तहत। तो आपका काम एकदम अभी तैयार रहिए, ऐसे कामगारों की तलाश करनी है, उनको सही रजिस्ट्रेशन कराना है, उनको training प्रोवाइड कराना है, उनके पास सर्टिफिकेट आएगा, फिर उसके बाद उनको जो है आपको लोन देना है। तो आप सस्टेनेबल क्रेडिट जब प्रोवाइड कराएंगे उनको और साथ ही साथ उनमें जो स्किल है उनका उपयोग होगा तो उनको काम मिलेगा और उनकी आय में वृद्धि होगी और रोजगार में भी बढ़ोतरी होगी। तो the Vishwakarma Yojana is a visionary initiative by the Indian government design to extend financial assistance to individual engaged in traditional craft and skills. Yes Deepak ji नमस्कार। तो ये योजना जो है एक जो है बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है भारत सरकार की, जिसमें कि ट्रेडिशनल जो परंपरागत जो स्किल है और परंपरागत जो उनके पास योग्यताएं हैं वो उसको डेवलप करने के लिए, उसमें एंगेज लोगों को फाइनेंशियल असिस्टेंस देने के लिए ये योजना लाई गई है। और इस योजना के तहत एक स्ट्रॉन्ग support प्रोवाइड किया जाएगा जो काश्तकार हैं, artisans हैं, ताकि वो अपने जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं, क्राफ्ट्स बनाते हैं, उनको फ्लोरिश कर पाएँ, उनको अच्छा बना पाएँ और उनको जो है एक नया जो कंट्रीब्यूशन है preservation of India's rich culture heritage, इसमें सहयोग करेंगे। जो काश्तकार हैं वो अपना काम करना जो है बंद न करें, जो उनके पास स्किल है, हुनर है, उसको डेवलप करें और उसको जो है रिच कल्चर में बदलने के लिए उनको स्किल सिखाई जाएगी, उनको मार्केटिंग सिखाई जाएगी, उनको जो है डिजिटल support दिया जाएगा और क्रेडिट support तो दिया ही जाएगा। तो ये training skill India, digital India और कल्चरल इंडिया का एक संगम रहेगा और जो artisans काम करते हैं उनको जो है इसमें लिंकेज दिया जाएगा। तो चलिए और देखते हैं इसमें क्या महत्वपूर्ण चीज है। इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण चीज है इनमें इनमें बेनिफिशरीज कौन कौन होंगे, किसको किसको इसमें शामिल किया गया है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात इस योजना की, प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना, ये एक central sector scheme है जो support करेगा traditional artisans and crafts people of rural and urban India. तो ऐसे लोग जो काश्तकार हैं और क्राफ्ट्स पीपुल्स हैं रूरल में जगह में, तो उनको ये support करेगा। और इसके लिए आउटले रखा गया है तेरह हजार करोड़ का आउटले रखा गया है। तो जो ये आउटले रखा गया है ये पाँच साल के लिए है और ये पाँच साल के लिए जो आउटले रखा गया है ये तेरह हजार करोड़ का है। तो इम्पोर्टेंट चीजें इसमें ये है। दूसरा, अट्ठारह ट्रेडिशनल ट्रेड्स को इसमें कवर किया गया है पहले ट्रांच में। दो ट्रांच में ये क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा। एक ट्रांच में जो क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा वो एक लाख रुपया और दूसरे ट्रांच में जो क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा वो दो लाख रुपया। अभी पूरी डिटेल जानकारी इस योजना की एक एक जो एसओपी होता है स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर आया नहीं है, लेकिन अब देखे होंगे जैसे कि जो प्राइम मिनिस्टर स्वनिधि योजना या स्ट्रीट वेंडर वाली योजना आई, उसमें ट्रांच वन में टेन थाउजेंड, ट्रांच टू में ट्वेंटी थाउजेंड, ट्रांच थ्री में फिफ्टी थाउजेंड दिया गया। ठीक उसी तरह का ये फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा, क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा Artisans और क्राफ्ट्स पीपल को। ये आ, कब दिया जाएगा? इनको पहले सिखाया जाएगा, training दी जाएगी। training देने के बाद उनको प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड दिया जाएगा। फिर उसके बाद उनको क्रेडिट सपोर्ट दिया जाएगा दो ट्रांच में। एक ट्रांच, पहला ट्रांच जो होगा वो होगा एक लाख रुपए का और दूसरा ट्रांच जो होगा दो लाख रुपए का। तो यहाँ पर देखिए ये योजना खास तौर से जो विश्वकर्मा भगवान बोलते हैं ना, जो क्रिएटर होते हैं, जो आर्किटेक्ट होते हैं, जो बनाते हैं, तो उनके लिए ये योजना जो है उनको समर्पित किया गया है। और ये योजना skill upgradation, tool kit incentive और डिजिटल ट्रांजैक्शन में इंसेंटिव, साथ ही साथ उनको मार्केट सपोर्ट भी प्रोवाइड करेंगे। अब ये देखिए, इसका कहने का मतलब ये हुआ कि ऐसे ट्रेडिशनल ट्रेड्स में जो जुड़े हुए लोग हैं, जैसे कि कारपेंटर हैं, बोट मेकर हैं, आर्म वॉरियर हैं, ब्लैक स्मिथ्स हैं, लोहार हैं, हमर्स हैं, टूल किट मेकर्स हैं, लॉक स्मिथ्स हैं, गोल्ड स्मिथ्स हैं, सोनार हैं, पोटर हैं, कुम्हार हैं, मोटर जो मोर ट्रिकर हैं, स्टोन कार्वर हैं, ये स्टोन ब्रेकर हैं, कॉबलर हैं, राजमिस्त्री हैं जिसको बोलते हैं राजमिस्त्री, साथ ही साथ जो सैलून नाई हैं, जो डॉल एंड टॉय मेकर हैं ट्रेडिशनल जो बनाते हैं, फिर मालाकार हैं जो फूल माला बनाते हैं, और धोबी हैं, दर्जी हैं। और ये जो 18 ट्रेडिशनल ट्रेड शामिल किया गया है, ये विश्वकर्मा योजना के तहत इनका स्किल जो है अपग्रेड किया जाएगा। साथ ही साथ इनको जब training पीरियड होगा तो इनको एक स्टाइफंड दिया जाएगा और उसके बाद इनको अपने प्रोडक्ट में डिजिटल तरीके से मार्केटिंग करने के लिए भी सिखाया जाएगा कि उनके प्रोडक्ट को दूसरा कोई देख पाए तब वो मार्केटिंग होगा। इसके लिए ये मार्केटिंग सपोर्ट दी जाएगी। साथ ही साथ अगर डिजिटल ट्रांजेक्शन करते हैं तो इनको इंसेंटिव दिया जाएगा। तो ये जो ट्रेडिशनल जो इनकी एक्टिविटी दी गई हैं, इनको आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन सी योजनाओं में इसका जो है इनको लाभ मिलेगा। तो ये जो योजना है, इस योजना का जो आउटले है इसमें रखा गया है तेरह हजार करोड़ का, जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। और मैक्सिमम लोन अभी इस योजना के लिए रखा गया है वो दो लाख पर craftsmen रखा गया है। और इसका जो और दूसरा बेनिफिट है वो है five percent rate of interest से इनको लोन दिया जाएगा। तो पहले ट्रांच में, जो पहले फेज में योजना की शुरुआत की जाएगी, जब ऑफिशियली इसको लॉन्च किया जाएगा सत्रह सितंबर 2023 को, तो आप लोगों को भी लक्ष्य दिए जाएंगे अपने अपने शाखा के हिसाब से, जो है अपने अपने एरिया के हिसाब से आपको ये इसमें लक्ष्य दिए जाएंगे कि आपके क्षेत्र में रहने वाले जो कामगार हैं उनको जो है आप उनमें स्किल देंगे, उनको सर्टिफिकेट मिलेगा, फिर उनको जो है क्रेडिट लिंकेज मिलेगा। तो इनिशियल फेज में the prime minister Vishwakarma schemes will extend loan up up to rupees one lakh to artisan at an incredibly low interest rate five percent. अब बताइए पाँच परसेंट जो लोवेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, सबसे लोवेस्ट इंटरेस्ट तो डीआरआई में चार परसेंट होता था, लेकिन ये जो है एक अति महत्वाकांक्षी योजना आप समझा जाए इसको, क्योंकि सात परसेंट में किसानों को जो है लोन मिलता है किसान क्रेडिट कार्ड के लिए, और अगर किसान जो है सही समय पर चुका देता है तो उसको जो है तीन परसेंट का और सबवेंशन मिल जाता है, तीन लाख तक के लोन है तो उनको चार परसेंट पड़ता है। अब यहाँ पर ये जो लोन है, जो artisans हैं उनको पाँच परसेंट पर ये लोन मिलेगा। पहले ट्रांच में एक लाख रुपए और एक लाख रुपए में उनको जो है क्रेडिट support में काफ़ी कुछ मदद मिलेगा, क्योंकि एक रूरल इकोनॉमी के लिए एक लाख रुपए उस कामगार के लिए जो हमने अभी एक्टिविटी देखा है, है ना, आपका पान ठेला है, आपका धोबी है, इनके लिए बहुत बड़ी रकम होती है। इसमें वो व्यापार शुरू कर सकते हैं और अपने आजीविका को बढ़ा सकते हैं। सेकंड फेज में इसका लिमिट रखा गया है दो लाख रुपए और इसमें भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है फाइव परसेंट। तो अगर इसको देखेंगे तो एक जो Skill India को बढ़ावा देने के लिए या जो लोग artisans हैं जिनके पास कला है, ट्रेडिशनल आर्ट वर्क का नॉलेज है, उनको जो है उनकी जो कला है वो समाप्त न हो जाए, वो कला गुरु शिष्य परंपरा के आधार पर दूसरे लोगों को सिखाएं और उस सक्सेशन के साथ आगे बढ़ें, उनके लिए उनको स्किल में जोड़ा जाएगा और training दी जाएंगी, एडवांस training, और साथ ही साथ उनको जो है क्रेडिट support दिया जाएगा। So the recognizing the importance of skill developments in today's rapidly evolving world, the Vishwakarma Yojana goes beyond financial aid. तो ये जो फाइनेंशियल support उनको मिलेगा ये Skill India को बढ़ावा मिलेगा, साथ ही साथ रोजगार को भी बढ़ावा मिलेगा। और जब किसी स्किल जो व्यक्ति है उसके हाथ में अगर फाइनेंशियल support आता है, जो कलाकार है, जो क्रिएटर है, तो वो उसमें देखिएगा उसमें एक हुनर होता है किसी चीज़ को क्रिएट करने का। तो ये जो है हमारे लिए एक ज़बरदस्त हेरिटेज बनेगा रूरल इकोनॉमी के लिए। आइए इंसेंटिव की बात करें, क्योंकि यहाँ इंसेंटिव मिलता है। पहला तो आप स्किल स्किल training मिलेगी और उसके बाद इंसेंटिव मिलेगा डिजिटल ट्रांजेक्शन में, और टूल किट के लिए भी इंसेंटिव मिलेगा। तो the scheme incorporates a thoughtful approach by offering stipend for skill training. तो इस योजना में कॉमन सर्विस सेंटर बनाए जाएंगे जहां से इनका रजिस्ट्रेशन होगा। ऐसे कामगार जो ऐसे artisans हैं उनका चयन किया जाएगा, फिर उनको जो है स्किल दिया जाएगा, स्किल training दी जाएगी और ऐसे आर्टिसन training पीरियड के दौरान एक स्टाइफंड पाँच सौ रुपये प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ उनको टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह सौ रुपये मिलेगा। तो additional a sum of rupees fifteen hundred will be provided to felicitate the purchase of modern tool, empowering artisan to work with greater efficiency and precision. तो यहाँ पर पाँच सौ रुपये का स्टाइफंड मिलेगा, पंद्रह सौ रुपये का एडवांस जो टूल है, टूल खरीदने के लिए उनको एडिशनल दिया जाएगा मॉडर्न टूल। अब इस योजना का जो होलिस्टिक support है, ये एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोसिस्टम फाइनेंशियल support देने के लिए है ट्रेडिशनल artisans को। जो भी परंपरागत सांस्कृतिक जो धरोहर है जिन artisans के पास, उसको एक इकोसिस्टम support प्रोवाइड करने के लिए ये योजना बनाई गई है, ताकि उनको लिबरल तरीके से कम लोन टर्म्स में, लिबरल लोन टर्म्स में इनको लोन मिल पाए। उसके लिए गवर्नमेंट क्या करेगी, मदद कर रही है बैंकों की। वो ऐसे artisans के सेलेक्ट करेंगे, चयन करेंगे, उनको training देंगे, सर्टिफिकेट देंगे, उनको इंसेंटिव देंगे, टूल किट्स देंगे, उसके बाद उनको क्रेडिट लिंकेज कराया जाएगा उस सर्टिफिकेट के बाद। तो एक लिबरल लोन टर्म्स रहेगा, ensuring easy access of loan for artisans. Skill upgradation, skill upgradation के लिए training, नॉलेज, टेक्नोलॉजी उनको दिया जाएगा, एडवांस टेक्निक एंड नॉलेज सिखाया जाएगा। टूल किट इंसेंटिव पाँच सौ रुपया जो स्टाइफंड मिलेगा, साथ ही साथ tool kit, modern tool kit के लिए पंद्रह सौ रुपया उनको दिया जाएगा फाइनेंशियल असिस्टेंट। और डिजिटल ट्रांजेक्शन इंसेंटिव, जो भी artisans हैं वो डिजिटल ट्रांजेक्शन करेंगे तो उनको जो है इंसेंटिव रखा गया है, जैसे कि पीएम स्वनिधि योजना में रखा गया। <clears throat> और है मार्केट support, जब भी प्रोडक्ट बनाएंगे उसको मार्केट support, उनके क्राफ्ट्स को इफेक्टिवली वो दिखा पाए मार्केट में, उसके लिए उनको मार्केट support भी सिखाया जाएगा। तो ये आज के जो प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना में आपको जो जानकारी दी गई है उसमें एक एडिशनल जानकारी ये है कि यूनियन मिनिस्टर ने कहा है कि 30 लाख फैमिली को इसका बेनिफिट दिया जाएगा, 30 लाख परिवारों को इसमें वित्तीय सहायता दी जाएंगी। मतलब उनका लक्ष्य है 30 लाख, समय है पाँच पाँच साल, आउटले रखा है तेरह हजार करोड़ का। अब आपको भी टारगेट अभी मिल जाएगा कि आप इस इतने कामगारों को इस योजना के तहत लाभ पहुंचाएंगे। तो आप भी अपने अपने इलाके में अच्छे जो artisans हैं उनको तलाश लीजिए और उनको क्रेडिट support देने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि ये योजना भी जब प्राइम मिनिस्टर की जो योजना होती है वो स्पेशल कैंप के माध्यम से और स्पेशल ड्राइव और उनको क्लोजली मॉनिटरिंग करते हुए सफलतापूर्वक जो है इनको चलाया जाता है। आप पिछले 2014 से देख लीजिए, चाहे प्राइम मिनिस्टर जनधन योजना हो, प्राइम मिनिस्टर सुरक्षा बीमा योजना हो, जीवन ज्योति बीमा योजना हो, अटल पेंशन योजना हो, ये तमाम जो चीज़ें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना होती है, इन सब योजनाओं को देख लीजिए किस तरह से उनको मॉनिटर किया जाता है। तो ये स्कीम्स जो है ट्रेडिशनल Artisans के लिए अपलिफ्टमेंट के लिए बहुत काम करेगा, साथ ही साथ सोशल इकोनॉमिकल उनके स्टेटस को बढ़ाएगा और जो इंडिया का जो रिच कल्चर है उसको सुरक्षित रखने में मदद करेगा। क्यों? क्योंकि पैसे के अभाव में कई कारीगर जो हैं प्रोडक्ट बनाना बंद कर देते हैं, तो उनको ये क्रेडिट लिंकेज मिलेगा इस योजना में, जो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना में। तो इस योजना का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, मतलब इनका जो पंजीयन होगा वो कैसे होगा, तो इनका पंजीयन के लिए उन्होंने एक रजिस्ट्रेशन पॉइंट बनाया है, कॉमन सर्विस सेंटर बनाए जाएंगे विलेजेस में। To facilitate easy enrollment, the government has designated common services center in villages as registration point for the scheme. तो इसके लिए कॉमन सर्विस सेंटर रखे जाएंगे और ये कॉमन सर्विस सेंटर जो हैं इनमें रजिस्ट्रेशन होगा, फिर इनमें जो है चयन होगा और एक यूजर फ्रेंडली अप्रोच जो ये उद्देश्य इंश्योर करेगा कि जो Artisans हैं वो डाइवर्स कॉर्नर में कंट्री के जो है एक ट्रांसफॉर्म कर पाएँ। ये इनिशिएटिव जो है लाया गया है कि अपने आप को परिवर्तित कर पाएँ, एक व्यापार को बढ़ावा बढ़ावा दे पाएँ, अपने आजीविका को बढ़ाएं, अपनी आय को बढ़ाएं, उसके लिए ये यूजर फ्रेंडली support दिया जाएगा। तो ये थी पूरी इंटायर जानकारी जिसमें कि हम लोगों ने ये सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल सेक्टर जो स्कीम्स है प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना के बारे में जानकारी पाए और इस योजना का जो लाभ है अभी हितग्राहियों को देने की बारी आपकी होगी। लेकिन चलिए अभी इस योजना के बारे में जितना भी जान पाए थोड़ा सा आपका प्रोग्रेस चेक करते हैं। कुछ सवाल यहाँ पर लेते हैं, आप लोग चैट बॉक्स में अपने जवाब लिखिएगा। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि प्राइम मिनिस्टर Vishwakarma Yojana schemes के एलोकेशन के लिए कितने रुपए का आउटले रखा गया है? How much financial allocation has been made for prime minister Vishwakarma Yojana? तो प्रधानमंत्री साहब ने लाल किले की प्राचीर से आपने बोली दिया था इतने रुपए का हम लोगों ने प्रावधान कर दिया, इतने से शुरुआत की जाएगी। तो ऑप्शन है five thousand, ten thousand, thirteen thousand, twenty thousand. तो सभी साथी इस बिल्कुल सी पर इसमें लॉक कर दिए सभी ने। तो आंसर है इसका थर्टीन थाउजेंड। तो ये बिल्कुल आपको याद हो गया होगा कि एक आउटले रखा गया है तेरह हजार करोड़ का। दूसरा सवाल है, what is the maximum amount of subsidised loan that artisan can receive under the scheme initially? Tranche one की बात की गई है, ट्रांच वन, ट्रांच वन में मतलब इनिशियली ट्रांच वन में मैक्सिमम लोन कितना मिलेगा? सब्सिडाइज लोन मतलब इसमें इंटरेस्ट जो है आपका फाइव परसेंट इंटरेस्ट है। तो यहाँ पर मैक्सिमम लोन इनिशियली की बात कही गई है, तो इसका आंसर होगा वन लाख। बिल्कुल बढ़िया दीपक जी, वन लाख होगा आपका इनिशियली, क्योंकि अभी जब शुरुआत होगा तो ये ट्रांच वन के तौर पे शुरुआत होगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the interest rate for the loan provided under the Vishwakarma Yojana in its initial phase? तो इंटरेस्ट रेट की बात कही गई है, तो इंटरेस्ट रेट कितना अभी रखा गया है? दो परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट। ये इंटरेस्ट रेट रखा गया है फाइव परसेंट। इनक्रेडिबल, मतलब पाँच परसेंट लोन प्रोवाइड कराना, तो आप सोच लीजिए कि किस तरह से लाभ जो है हितग्राहियों को मिलेगा। अगर वो चाहेंगे तो अपने जीवन को बदल सकते हैं, अपने परिवार को बदल सकते हैं। तो यहाँ पर है, ये गलत लिखा है, पंद्रह परसेंट नहीं है, ये पाँच परसेंट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये फाइव परसेंट है। <clears throat> तो how much stipend will artisans receive for skill training under the scheme? तो स्टाइफंड कितना रुपए का मिलेगा, क्योंकि इसके तीन मुख्य बिंदु हैं। पहला तो है training है, दूसरा है आपका इंसेंटिव्स, और तीसरा है आपका टूल किट। टूल किट के लिए भी और मार्केटिंग support भी है। तो स्टाइफंड उनको artisans को मिलेगा training के दौरान, वो है, वाह बहुत बढ़िया, सभी लोग बेंजामिन जी ने सभी सभी साथी सही बता रहे हैं। पाँच सौ रुपये का इनको इंसेंटिव मिलेगा, स्टाइफंड मिलेगा इनको पाँच सौ रुपये का। और साथ ही साथ एक यहाँ पर एक मॉडर्न टूल किट खरीदने के लिए उनको इंसेंटिव अमाउंट भी मिलता है। What amount will be provided to artisan for the procurement of model tools? तो उनके पास मॉडल टूल्स देने के लिए जो अमाउंट दिया जाएगा वो होगा पंद्रह सौ रुपया। वो होगा कितना? फिफ्टीन हंड्रेड। सभी साथी ने जो है सही क्लिक किया है फिफ्टीन हंड्रेड। तो यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये का उनको अमाउंट दिया जाएगा ताकि वो मॉडर्न टूल किट परचेस कर पाए। अब आते हैं how can artisan enrol in Vishwakarma Yojana. Vishwakarma Yojana में वो कैसे इनरोल करेंगे, क्योंकि विश्वकर्मा योजना में हितग्राहियों का नामांकन किया जाएगा और फिर उनको तीन स्तरीय चयन किया जाएगा। तो विलेज में, जनपद में और जिले में इस तरीके से चयन किया जाएगा। और ये जो है इनके लिए कॉमन सर्विस सेंटर बनाए जाएंगे, कॉमन सर्विस सेंटर बनाए जाएंगे। तो ये आप लोगों ने सभी ने सही दिया। The correct answer will be through village common service centre, village common service centre. तो ये प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना के बारे में आप लोगों ने अभी देखा और इस वीडियो के माध्यम से आप लोग जान ही गए हैं कि प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना आने वाले बैंकिंग समय में आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट योजना के तौर पर रहेगा। इसको जो है आपको मार्केटिंग जो है करके, मार्केटिंग क्या है इसके लिए पूरी जब गवर्नमेंट की एजेंसी भी लग जाएगी कि इनका इनरोलमेंट करके आपके पास प्रकरण आ जाएंगे। जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर स्वनिधि योजना को दिया गया, ठीक उसी तरह का ये सेटअप आएगा। और डिटेल जब एसओपी आएगा तो हम लोग एक सेशन और कर लेंगे कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं, किस तरीके से उनका नामांकन होगा और किस तरीके से उनका चयन होगा और training कितने दिन का होगा, कहाँ पर training होगा, फिर सर्टिफिकेट्स आने के बाद फिर उनको किस तरीके से इंटरव्यू होगा या कमेटी कौन पास करेगी, रिकमेंड करेगी, फिर लोन वगैरह सारा चीज़ हम सीखेंगे आने वाले दिनों में। तो तीन मुख्य बात कि भारत के प्रधानमंत्री महोदय ने एक नई योजना शुरू की, प्राइम मिनिस्टर विश्वकर्मा योजना, जिसके तहत उन्होंने पाँच साल के लिए 2023-24 से लेके आपका तेईस चौबीस से लेके आपका सत्ताईस अट्ठाईस के लिए पाँच साल के लिए उन्होंने तेरह हजार का आउटले रखा। और जो artisans हैं वो अपने कला को व्यापार में और व्यवसाय में बदलने के लिए, आजीविका को बढ़ाने के लिए, उनको स्किल training और डिजिटल ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए, साथ ही साथ उनको मार्केट support प्रोवाइड कराने के लिए उनको क्रेडिट लिंकेज से जोड़ा जाएगा। और फर्स्ट ट्रांज में जो है एक लाख और दूसरे ट्रांज में इसको दो लाख रुपए दिए जाएंगे, वो भी बहुत ही कम रेट में, फाइव परसेंट रेट है। तो ये योजना जो है आप आने वाले दिनों में आपको बैंक में भी दिखेगा और एग्जामिनेशन में तो जरूर दिखेगा। तो आशा करता हूँ कि आप सीख गए होंगे। अभी स्क्रीन पर बने रहिए क्योंकि एक सेशन और है। प्रतीक जैन जी कह रहे हैं thanks for the fruitful session, बहुत बढ़िया। तो अभी इस इसी लिंक पर आप बने रहिए, एक सेशन और होगा जिसमें हम लोग इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी सिस्टम पे पढ़ेंगे, तो थोड़ा सा आप ध्यानपूर्वक उसको भी देख लीजिए, क्योंकि पूरा चीज़ें हम इंफॉर्मेशन से जुड़े हुए काम करते हैं और उसके सिक्योरिटी सिस्टम को भी समझना बहुत ज़रूरी है। तो आइए आपका हौसला अफजाई कराता हूँ कि संघर्ष करते हुए कभी भी मत घबराइए, क्योंकि संघर्ष के दौरान ही इंसान अकेला होता है। जब भी आप संघर्ष का टाइम होगा तो आप देखिएगा कोई आपका साथ नहीं देता है। संघर्ष के टाइम आप अकेले होते हो, आपको लगता है कि काहे के लिए आया इस धरती पर, है ना। और लेकिन सफलता मिलने के बाद फिर देखिए आप, पूरी दुनिया आपके साथ होती है। तो ये प्रकृति का एक कुछ नियम है कि आप जिस समय अकेला महसूस करो, बहुत ही तकलीफ में महसूस करो, संघर्ष करते हो पाओ, तो आप देखना कि आप अकेले ही होते हैं। लेकिन उसी संघर्ष करते करते अकेले में भी आप बिल्कुल नहीं रुकते हैं और संघर्ष को आगे बढ़ाते हैं, तो एक दिन जब सफल हो जाते हैं तो आपके जो सभी आसपास के लोग आपके साथ हो जाते हैं और बोलते हैं मुझे तो मालूम था कि एक दिन ये सफल हो जाएगा। तो पुष्पेंद्र जी कह रहे हैं कि एक लेक्चर प्रोवाइड करिए R I D F fund utilization. Yes, जरूर प्रोवाइड कराएंगे, है ना। आर I D F पे लेक्चर हैं भी, मैं फिर से भी प्रोवाइड करा दूंगा आर I D F पे कि आर I D F का गठन कैसे हुआ था, फंड को किस तरह से यूटिलाइजेशन करते हैं, क्या उनमें बैंकों को कब उसमें रखना पड़ता है, ये सारी चीज़ें बता देंगे। तो चलिए मेरा सेशन यही समाप्त करता हूँ। एक हमारे साथी हैं उदय जी, उदय जी जुड़े हुए हैं? हाँ, उदय जी जुड़े हुए हैं, तो वो आपका सेशन लेंगे।
यस सर जय हिंद।
हाँ उदय जी, कैसा लगा आपको भी योजना सीख पाए आप?
बिल्कुल सर, अच्छे से एकदम काफी अच्छे तरीके से सिखाया आपने। मैं स्टार्टिंग से ही जुड़ा हुआ था सर।
अच्छा, ओके, स्टार्टिंग से जुड़े हुए थे।